हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूं कि हमारा जो चैनल है अभी ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म्स हैं Sainik School के, उसमें नंबर वन चैनल हो चुका है और आपके ही सपोर्ट की हमें आवश्यकता है, आपके प्रेम की आवश्यकता है ताकि हम इस काम को और भी अच्छे तरीके से करते रहें। आज से हम YouTube live classes start करने जा रहे हैं, तो YouTube live पर आप डेली बिना कोई पैसा खर्च के पूरा जब तक एग्ज़ाम <laughs> नहीं हो जाता हम आपको फ्री में पढ़ाएंगे। हम Sainik School class six, R A M C and Sainik School, Military School, Navodaya Vidyalaya, UP Sainik School, सबका जो सिलेबस है इस पूरे फर्स्ट अप्रैल जो कि आज है वहाँ से शुरू करके एग्ज़ाम तक चलेंगे। और ये अप्रैल फूल नहीं बना रहे हम, बिल्कुल पक्का काम करें। यूट्यूब चैनल इस पर ऐसी बातें कर नहीं सकते। आपने हमारे चैनल से जुड़ना है, चैनल को शेयर करना है प्राइमरली इसके लिए, ये नहीं कि आपसे हमें बिजनेस चाहिए, बिजनेस चाहिए लेकिन केवल उन्हीं व्यक्तियों से चाहिए जो हमारे से उस प्रकार का कोचिंग चाहते हैं। अदरवाइज देश के सभी बच्चों के लिए, सभी अभिभावकों के लिए ये जो गाइडेंस हम करते हैं, ये जो हम फ्री क्लासेस चलाते हैं वो बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री हैं। बहुत सारे बच्चे हैं जिनका मोबाइल फ़ोन है, डेटा है, लेकिन वो पढ़ना अफोर्ड नहीं कर पाते। ऑनलाइन के बैच की फ़ीस है, ऑफलाइन भी हमारा अभी देहरादून में आज से शुरू हो गया है तो उसकी फ़ीस ज़्यादा है। हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर कोर्सेज हैं, अभी हमारी वेबसाइट आ जाएगी और पाँच छः दिन के अंदर वहाँ से सीधा आप खरीद सकते हैं, ऐप भी डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं है। इतना सारा काम हम कर रहे हैं, वो इस करके कर पा रहे हैं कि हमारे पास एक बहुत वाइब्रेंट टीम है और हमारा जो कंटेंट है, हमारी जो गाइडेंस है वो अभी नंबर वन आपने खुद ही किया है, मैंने <laughs> नहीं बोला है। जो चुनाव हुए हैं सारे उसमें आपने हमें मतदान अपना किया है और हम उसके लिए आपके आभारी हैं। अब करते हैं काम की बात। जो Round 1 है e-Counselling का, बहुत सारे वीडियोस आते हैं एंड सभी वीडियोस ठीक हैं। कई इंस्टीट्यूट्स हैं, कई इंडिपेंडेंट यूट्यूब चैनल्स हैं जो आपको एम क्या है सभी का आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश कर रहे हैं। एम का एजेंडा और हो सकता है, हमारा भी बिजनेस एजेंडा है, मैं ये नहीं कहूँगा कि हम ये बिल्कुल फ्री वाला सर्विस कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे डिफरेंसेस हैं जब आप इन वीडियोस को कंपेयर करते हैं। एक क्लैरिटी जो चाहिए होती है हमारे को क्लैरिटी नहीं आती। सेना में इतने साल सर्विस करने के बाद वो जो गवर्नमेंट के लेटर्स में जो क्लैरिटी है वो पढ़ने की थोड़ी सी माँ सरस्वती ने <laughs> काबिलियत दी है। बाकी जो सिविल वाला कोई व्यक्ति पढ़ता है, आम जो पेरेंट है, आम अभिभावक है, उनको चिट्ठी को समझने में और फौजी इंस्ट्रक्शन को समझने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। जैसे मैंने चार डेट्स लिखी हैं, पांच डेट लिखी हैं, इन डेट्स का मैं सिग्निफिकेंस बताऊंगा। Round 1 में क्या है उसी के हिसाब से राउंड टू डिसाइड होगा। अभी यहाँ मैंने पंद्रह को लिख दिया है, लोग अभी डाउट में आ गए कि पंद्रह को क्या होगा, तो वहां लिखा है इस दिन आपका मेडिकल एंड <clears throat> जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। ये मैं इसलिए बताना चाहता हूँ, जिन बच्चों के ढाई सौ से ऊपर नंबर है, जिनका Round 1 में आने के चांसेस बहुत हैं, उनको एकदम से अभी तैयारी कर लेनी है। उसका कारण भी बताऊंगा क्यों।
और फिर राउंड टू कब स्टार्ट होगा, Sainik School में एडमिशन कब होगा, सेशन कब से स्टार्ट होगा, हमें कौन से डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, मैं सेना में सर्व कर रहा हूँ, क्या मुझे भी अपना जो पे का सर्टिफिकेट है देना है, क्या मैं अपना सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ, मेरा पे सर्टिफिकेट कौन बनाएगा, ये बनाएगा। इस प्रकार से आपके काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो क्लैरिटी जिसको चाहिए। इस वीडियो में हम इन सब बातों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। लिखी पांच डेट्स हैं, लेकिन मेरा क्या है, <clears throat> पिछले पाँच साल से मैं केवल एक ही सब्जेक्ट स्टडी कर रहा हूँ, ये पाँच साल में बंदा सिविल सर्विसेज एग्जाम निकाल लेगा, <laughs> पीएचडी कर लेगा, इतना सब होता है, तो मैं पीएचडी कर चुका हूँ। उस पीएचडी का मैं चाहता हूँ लाभ आप तक पहुंचे। अब सबसे पहले इकतीस मार्च है, ये खत्म हो गया क्योंकि डेट कल थी और रात को ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक आपके पास समय था e-Counselling में रजिस्टर करने का। रजिस्ट्रेशन में क्या होता है, आपने AISSEE आज अभी मैं जब साइट खोल रहा था, इसमें जाके अपना रजिस्ट्रेशन करना है, अपनी चॉइस भरनी है और उसको लॉक कर देना है। तीन काम करने थे आपने बस। अभी भी बहुत सारे लोग हैं, कई हजार में है उनकी संख्या, जिन्हें नहीं पता था कि क्या करना है। वो गांव का किसान है, वो सीमा पर तैनात जवान है, वो कोई रिक्शा चला रहा है, कोई खेत में काम कर रहा है। बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जहां पर, क्योंकि इन्होंने क्या किया, जो एसओपी दिया था, एसओपी केवल इंग्लिश में दिए, I don't know why. दूसरी गड़बड़ करी है जहां चॉइस एक्सरसाइज करने में ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट जारी नहीं की गई है। उसके अभाव में आपको नहीं पता कि मेरा बच्चा जो दो सौ अड़सठ लाया है वो आखिरी टेंथ में है कि पहले पहला है दस बच्चे जो सेलेक्ट होने। तो यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन, थोड़ा सा गड़बड़ एनटीए और Sainik School सोसाइटी ने किया है। मुझे उम्मीद है कि पेरेंट्स ईमेल लिखेंगे Sainik School सोसाइटी को, एनटीए पर थोड़ा साइकोलॉजिकल प्रेशर लगाएंगे ताकि ये चीज़ें अगली बार से रिपीट ना हो। और साइट में पहले सोलह तारीख था, फिर अट्ठारह हुआ, फिर चौबीस हुआ, फिर थर्टी फर्स्ट हुआ, क्योंकि साइट उनकी स्टेबल नहीं थी। इतनी बड़ी एजेंसी है, मुझे नहीं लगता, ठीक है, पाँच सात लाख रुपए लगते हैं इतनी बड़ी वेबसाइट को मेंटेन करने के लिए हर महीने, उन्हें करना चाहिए था, क्योंकि आपने फॉर्म के पैसे जमा किए हैं। लाखों लोगों ने अगर पाँच सौ रुपये भी जमा किए हैं तो बहुत सारा धन इस एजेंसी के पास इकट्ठा होता है, which has to be judiciously spent. तो ये करा नहीं उन्होंने, इससे पेरेंट्स को काफ़ी उसका परेशानी झेलनी पड़ी, लेकिन हम उस पर कमेंट आगे नहीं करेंगे। ये तीन काम करने थे। आपने अभी चॉइस लॉक नहीं करी, कईयों का खुला ही नहीं है सिस्टम। जो आपने चॉइस भर दी है वो चॉइस मान ली गई है, ये ध्यान रखना है। तो आपकी चॉइस क्या हो गई, लॉक हो गई है। अब कंप्यूटर का एल्गोरिथम है, आपने दस टोटल Sainik School की चॉइस भरी है और चौदह आपने न्यू Sainik School की चॉइस भरी है। कई पेरेंट्स का जो पिछले पाँच छः दिन से व्हाट्सएप पे इंटरेक्शन चल रहा था, वो कह रहे हैं हम दस चॉइस ना भर के क्या केवल पांच भर दें, या चौदह ना भर के केवल तीन भर दें, या एक भर दें, या भरे ही नहीं न्यू Sainik School.
अब जहां मैंडेटरी फील्ड्स हैं वो आप भर दीजिए, क्योंकि जब छः तारीख आएगा उसका मैं बताऊंगा भाई सिक्स को जब रिजल्ट आता है तो आपने क्या करना है। तो अभी तक आपने वो चॉइस भरनी है, नेक्स्ट राउंड में भी आएगा, जितने मैंडेटरी फील्ड हैं वो आपने फिल करने हैं। और अगली बार क्या होगा, वैकेंसीज ही कम होती रहेंगी तो वो इतना एक्सपेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन जब आप एक ही डालेंगे उसमें नहीं हुआ तो आपका अगला वो कंसिडर ही नहीं करेगा। तो मैं चाहता हूं कि आपके पास हमने बड़ी तरीके से लिस्ट प्रिपेयर करी है, वो लिस्ट अभी भी नहीं ली है। आप हमें स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है जो है seven four one seven six five double six double three, उस पर व्हाट्सएप करेंगे, वो लिस्ट आप प्राप्त कर सकते हैं। बाकी अपना करिए। कई लोग मेरे को कहते हैं आप बताओ, <laughs> मैं नहीं बता सकता, मैं केवल गाइड कर सकता हूँ। मेरे बच्चे के दो सौ तेरह नंबर हैं, क्या ये स्कूल की चॉइस सही है? मैं सबको सही लिख दूंगा। मैंने इतना डिटेल्ड वीडियो बनाया है, क्या आपके चांसेस है क्या नहीं है, हम केवल स्पेकुलेट कर सकते हैं। मैं एनटीए से संबंधित नहीं हूँ, मैं Sainik School सोसाइटी से संबंधित नहीं हूँ, हम केवल अटकलें लगा सकते हैं। वो आप पढ़े लिखे हैं, आप समझदार हैं, आपको पता है कि मेरे घर के नज़दीक Sainik School पढ़ते हैं, मेरा बच्चा वहाँ टिक जाएगा, मेरे को इतनी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, बहुत दूर का Sainik School चुन लिया, नॉर्थ ईस्ट में चुनने के क्या नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं, ये सब उस वीडियो में हमने डिस्कस किया हुआ है। इसको हम मिटा देते हैं ताकि आगे चलते हैं। ये सब मैंने क्लीन इसलिए कर दिया है कि मैं इस डेट पर टिका रहना चाहता हूं। अब है सिक्स अप्रैल को क्या होगा? सिक्स अप्रैल को Round 1 का रिजल्ट आ जाएगा दस बजे। Round 1 का रिजल्ट, इसका कलर चेंज कर रहे हैं, यहां लिख देते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। Round 1, आज मैं कोशिश कर रहा हूं साफ साफ लिखने की, अदरवाइज डॉक्टर साहब लोगों जैसी मेरी हैंडराइटिंग हो गई है। ये रिजल्ट आ गया। अब एक लाख लोगों ने Round 1 में हिस्सा लिया है, लेकिन टोटल सीट जो है Sainik School, new Sainik School के मिला के क्लास सिक्स की बात करते हैं तो साढ़े सात हज़ार हैं। अगर क्लास सिक्स में क्लास नाइन्थ की बात करेंगे तो तकरीबन पाँच सौ सात सौ जो सीट्स हैं, जितनी भी वैकेंसीज दी हुई है, वो डेटा से मेरे को बहुत ज़्यादा कंसर्न नहीं है, लेकिन क्या होगा वो मैं बता रहा हूँ। ये सारी सीटों में जो टॉप रैंकर्स आएंगे उनको, उनका जब आप दोबारा से लॉगिन करेंगे सिक्स अप्रैल को अपना लॉगिन डिटेल डाल के, तो आपके लिए एक मैसेज आएगा, आपका रिजल्ट आएगा, उसमें दिया हुआ होगा कि आपके बच्चे का Round 1 में चयन हो गया है। अब चयन हो गया है, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है कि आप तो बच्चे को भेजना चाहते हैं घोड़ाखाल और आप रहने वाले पंजाब के, और पहला आपका कपूरथला था पहला चॉइस, और बच्चे के नंबर हैं दो सौ पचपन, घोड़ाखाल के लिए कम है, कपूरथला के लिए ज्यादा है, तो आपका कपूरथला अलॉट हो गया। अब छह तारीख को आपने डिसीजन लेना है, छह से दस के बीच में ये पीरियड जानना इसलिए जरूरी है। चार पांच दिन का आपके पास सोचने का समय है कि मुझे कपूरथला में एक्सेप्ट कर लेना और चॉइस क्या मिलेंगी, एक्सेप्ट, रिकंसिडर या एग्जिट। एग्जिट कौन लोग करेंगे? <clears throat> जिनके बच्चे का ऑलरेडी राष्ट्रीय Military School में सिलेक्शन का कॉल आ गया है और वो कहते हैं भाई हमारा बच्चा मेडिकली भी फिट है, कोई चिंता नहीं। जबकि उसके लिए भी 26 तारीख, वो भी अभी आपको कॉल लेटर बताऊंगा, अगले वाला आज वीडियो जो बनेगा उसमें बताएंगे कि राष्ट्रीय Military School में और इसमें क्या संबंध है आपस में। क्योंकि कुछ बच्चे हैं पहले 500-600, वो यहाँ भी टॉप रैंकर्स हैं, वहां भी टॉप रैंकर्स हैं, वो पढ़ने में बच्चा शेर है, बाकी मेरे इतना है, वो ना उधर है ना इधर है। तो ये जो है एक्सेप्ट, रिकंसिडर और एग्जिट आपने चॉइस एक्सरसाइज करना है। Round 1 का रिजल्ट समय मिलेगा 5 दिन, बड़ा दिल पे पत्थर रख के करना पड़ेगा। कई लोगों का है कि अरे कपूरथला डाल देते हैं, बाद में घोड़ाखाल भेज देंगे, वो संभव नहीं है। 0.01% चांस है कि एक Sainik School से दूसरे Sainik School आपका ट्रांसफर हो जाए। यहीं पर दो डाउट और क्लियर कर देते हैं। कई पेरेंट्स का अरे न्यू Sainik School में डाल देते हैं, बाद में चिट्ठी विट्ठी लिखेंगे, न्यू Sainik School से ओल्ड Sainik School चला जाएगा, हमारा बच्चा नहीं जाएगा। न्यू Sainik School में इधर हमने गुजरात में डाल दिया, अब हम उसे उत्तर प्रदेश वाले में डालना चाहते हैं, नहीं होगा। ये चीजें आपने ध्यान रखना है। तो कपूरथला भी इतना खराब नहीं है, लेकिन घोड़ाखाल अभी जो चल रहा है भाई, घोड़ा खान, घोड़ाखाल जो है अमिताभ बच्चन है, ये टॉप रैंकर है। तो अब दुविधा आ जाती है। अब आपके पास है कि मैं रिकंसिडर दबाऊंगा, क्या पता अगले राउंड में घोड़ाखाल में मेरी कैटेगरी में अदर स्टेट में वैकेंसी ही ना बचे। गैम्बलिंग हो गया, जैसे आपने <laughs> लॉटरी का टिकट खरीद लिया, जुआ खेल लिया, वहां पर क्या रिजल्ट निकलेगा आपको नहीं पता है। तो ये जो क्रूशियल टाइम है, यहां पर मैं चाहूंगा आप अपनी समझदारी का प्रयोग करें। आपका मन जो पहला कहता है कि भेज दो, डाल दीजिए रुमाल, आप एक्सेप्ट कर लीजिए। जिस जिसने एक्सेप्ट कर लिया <clears throat> उनके लिए राउंड खत्म है, जिसने एग्जिट कर दिया उनके लिए e-Counselling round खत्म है। अब हर स्टेट में, हर स्कूल में कुछ बच्चे जाएंगे, कुछ नहीं जाएंगे, उसका भी तरीका बताता हूं। अब मान लीजिए आपने एक्सेप्ट कर लिया, पहले इस केस को हम डिस्कस कर लेते हैं। एक्सेप्ट कर लिया तो 15 अप्रैल की डेट आपके लिए सिग्निफिकेंट हो जाती है। अगर आपने रिकंसिडर किया, आपने 15 अप्रैल 27 अप्रैल से आपको कोई लेना देना नहीं। एक्सेप्ट करते ही आपको 10 तारीख को, क्योंकि खत्म है, लास्ट डेट है आपको एक्सेप्ट या रिजेक्ट करने की, 10 तारीख को आपको आ जाएगा कि भाई आपने इतनी तारीख को, और ये तारीख 15 तारीख से स्टार्ट हो जाएगी, ये वार्निंग डेज हैं 6 डेज। आपको आएगा कि फलाने हॉस्पिटल में पहुंचिए और वहां पर मेडिकल करा के इस दिन आपने Sainik School पहुंच जाना है। तो मान लीजिए वो कहते हैं ये 27 अप्रैल दिया है, तो आपको दिया जाएगा 23 अप्रैल को आपने Sainik School कुंजपुरा में पहुंच जाना है। अगर आपने कुंजपुरा के लिए सेलेक्ट हुआ बच्चा मेडिकल करा के, तो तेईस को अगर Sainik School पहुंचना है मतलब 21 तारीख को आपने वो दिए हुए हॉस्पिटल में रिपोर्ट करना है। एक दो दिन लगते हैं मेडिकल में, वो एक ही बार जाएंगे और उसका मेडिकल करा के डॉक्यूमेंट की जांच करा के 27 अप्रैल की डेट है, इस दिन आपने अपना एडमिशन कंफर्म कर देना है। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट फी पे करके। यहां पर मेडिकल फिटनेस होगा, कुछ बच्चे मेडिकली अनफिट हो जाएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ये सब कार्रवाई 27 से पहले हो जाएगी। कुछ बच्चों के डॉक्यूमेंट कम पाए जाएंगे, उन्हें बोला जाएगा भाई आपका date of birth, Aadhaar card ये सब ठीक है, लेकिन मान लीजिए कोई बंदा जनरल था और वो एससी कैटेगरी में चला गया, उसका सर्टिफिकेट ही नहीं है, उसको निकाल देंगे तो वो वैकेंसी खाली हो जाएगी। जो मेडिकल में रिजेक्ट हो गया, नहीं सेलेक्ट हुआ, वो वैकेंसी खाली हो जाएगी। कुछ लोग सब कुछ कर देंगे, फीस ही नहीं जमा करेंगे, तो उस दिन प्रिंसिपल कहेगा भाई इन्होंने फीस तो जमा करी नहीं है, इनकी वैकेंसी रिलीज कर दी और आपका e-Counselling से आउट हो जाओगे आप। ये नहीं कि एक्सेप्ट करके आप पहुंचे नहीं और फिर आप सोचोगे राउंड टू में पहुंच जाएंगे, ऑटोमेटिकली नहीं होगा। जिसने एक्सेप्ट कर लिया वो e-Counselling से बाहर है, जिसने एग्जिट कर दिया वो e-Counselling से बाहर है। केवल एक व्यक्ति बचेगा जिसने रिकंसिडर दबाया, या दूसरा वो व्यक्ति बचेगा जिसने राउंड वन में हिस्सा ही नहीं लिया है। ये पूरी कहानी क्लियर होगी। अब आप बोलेंगे क्या पहली मई से या जब मैं 27 अप्रैल को फीस जमा करता हूं क्या मेरा बच्चा वहीं पर जमा करके आना? नहीं, मई जून, जून जुलाई में जाके सेशन स्टार्ट होगा, आपको बहुत समय दिया जाएगा। तब आप अपने बच्चे को भी सेलेक्ट हो गया, उसके लिए पार्टी वार्टी करें, उसको खिलाएं पिलाएं घुमाएं, जितना मजे करने हैं, उसके बाद उसका फिर रॉकेट लगने वाला है। अब जब आप ये कंफर्म कर देते हैं, वो आपको देंगे कि भाई आपने अगले 10 दिन के अंदर आपका ये जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट थोड़ा पुराना है इसको नया बनवा दीजिए, या स्कूल सर्टिफिकेट में गलतियां इसको दोबारा भेज दीजिए, इस प्रकार का। लेकिन डेट ऑफ बर्थ है, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट अगर है नहीं तो आपको मना किया जा सकता है, और यदि आप गलत कैटेगरी वाले हैं तो इन चीज़ों में या मेडिकली अनफिट है तो आप निकल जाएंगे, e-Counselling से बाहर हो जाएंगे। अब एक कह रहा है मैंने एक्सेप्ट कर लिया लेकिन मैं मेडिकली अनफिट हूं, क्या मैं राउंड टू में जाऊंगा? तो आप नहीं जाएंगे, क्योंकि राउंड टू में भी आप मेडिकली अनफिट होंगे, राउंड थ्री में तो फिर पूरी चक्कर चलता ही रहेगा। तो ये इसलिए इस वीडियो को <laughs> आपके द्वारा देखा जाना नितांत आवश्यक है। मेरा एम है जितना मेरी समझ है, अभी भी कोई आपको डाउट आता है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे, ऑफिशियल ईमेल पे, आरटीआई पे या स्कूल से बात करके क्लियर करना है। हर स्कूल की वेबसाइट पे उनका फीस स्ट्रक्चर दिया है। जब आपका बच्चा सेलेक्ट होता है, जब यहाँ पर 15 को, आप जाते हैं, उससे पहले स्कूल को ईमेल, स्कूल की तरफ से आपको ईमेल आ जाएगा, क्योंकि अब स्कूल में 80 बच्चों ने ही जाना है, अस्सी ईमेल भेजनी है, उसको सबको भेज देंगे, भैया ये पैसे, ये डॉक्यूमेंट ये लेके आ जाइए, ये हमारा संपर्क का है, उनके हेड क्लर्क हैं, उनके जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, कुछ लोग आपसे संपर्क करेंगे। हॉस्पिटल से आपका कोई संपर्क नहीं होगा। हॉस्पिटल में आपने पहुंच जाना है, वहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा। तो मेरा ये रिकमेंडेशन रहेगा कि जिस भी हॉस्पिटल में आपने जाना है, उस शहर में आपके कोई मित्र रहते हैं, कुछ वो रहते हैं, हॉस्पिटल की लोकेशन पता कर लें। वहाँ सिविल हॉस्पिटल है, उनका अपना वर्कलोड होता है, लेकिन <clears throat> एक नॉमिनेटेड एजेंसी होती है कि भाई Sainik School के बच्चे आएंगे मेडिकल करने, इनको प्रायोरिटी पर किया जाए। अपने नज़दीक के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाएं, वहाँ पर पूरा प्रोसेस पता होगा कि हमने इस शहर में वहाँ पर गवर्नमेंट हॉस्पिटल जाना है मेडिकल के लिए, क्या प्रोसेस होता है। तो एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल बराबर दूसरा गवर्नमेंट हॉस्पिटल होता है, तो आप प्रोसेस क्लियर करके जाएं। जब आप जा रहे हैं 27 अप्रैल को, मान लीजिए उन्होंने कहा 23 अप्रैल को पहुंच जाओ, 23 अप्रैल से पहले आप 21 अप्रैल अपने हॉस्पिटल में रिपोर्ट करना है, 20 को आप पहुंच गए, तो 20 से लेकर 27, 25, 26 तक 5-6 दिन आपको उस शहर में रहने का भी बंदोबस्त करना है, अपना और अपने बच्चे का। यहां पर ये नहीं कि आपने जाना है, क्योंकि बच्चे का मेडिकल होना है। अब बच्चे के मेडिकल के समय माता पिता जा सकते हैं, अभिभावक जा सकता है, बड़ा भाई जा सकता है, तो कोई भी जा सकता है, उसकी आवश्यकता नहीं है। लेकिन इस समय सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे। वो डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मेरे से मत जानिए, यहाँ पर वेबसाइट पे दिया हुआ है, एसओपी में दिया हुआ है, वहां पढ़िए। और स्कूल की तरफ से जो मेल आएगा लिखा होगा कि ये ये डॉक्यूमेंट आपने बनवा के लाना है। एक डिक्लेरेशन होगा, आपका पे सर्टिफिकेट होगा, आपका ये सब स्कूल के फॉर्म में सारे फॉर्मेट दिए होंगे। पक्का करें, वो कहेंगे भाई 30 फोटो लेके आएगा, 30 फोटो खिंचवा लो, ये सामान लेके आना है आपने। अभी तो क्योंकि स्कूल में ज्वाइनिंग नहीं है तो केवल डॉक्यूमेंट्स हैं, फोटोग्राफ्स हैं, इस प्रकार के केवल कागजी कार्रवाई होगा। अब पेरेंट्स सोचेंगे बक्सा लेना है, कपड़े लत्ते लेने हैं, यूनिफॉर्म लेने हैं, वो सब बाद में जब आपको फाइनल कंफर्मेशन लेटर मिलेगा। अब ये बाकी सारी डेट्स में <clears throat> इसको मैं क्लियर कर दूं, बाकी घिच पिच हो गया पूरे बोर्ड पे। फिर लिख देते हैं जी 15 अप्रैल, 27 अप्रैल। इस दौरान में दो कार्रवाइयां होंगी, एक होगा मेडिकल और दूसरा होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। <clears throat> कई स्कूलों का फॉर्मेट अलग अलग है, लेकिन बिल्कुल स्ट्रिक्ट रिजिड फॉर्मेट नहीं है। आपने कहा, उन्होंने कहा भाई स्कूल से टीसी लेके आओ, अब इधर वाला स्कूल वाला कहेगा भाई बच्चे का तो रिजल्ट ही नहीं, अभी टीसी कैसे दे दें। तो ये सब चीज़ें आपने प्रोविजनल एक सर्टिफिकेट साइन कराना है क्या ये बच्चा क्लास में पाँच, क्लास पाँचवीं में पढ़ रहा है और ये बच्चे ने एग्जाम दिया है और इसका रिजल्ट इस दिन आएगा, वो चल जाएगा। स्कूल कहेगा जी अगले 15-20 दिन तक जब भी रिजल्ट आता है टीसी लेके आपने जमा कर देना है, या जब आप बच्चे को छोड़ने आएंगे तब टीसी हमें भेज देगा। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, स्कैन करके इस पर भेज देना। वो स्कूल बहुत सारी बातचीत आपसे करने वाला है और स्कूल का जो स्टाफ है बहुत क्वालिफाइड स्टाफ है, उन्हें पता है आप पहली बार जा रहे हैं, वो तो पिछले 50 साल से यही काम कर रहे हैं, उन पर भरोसा रखें। और उसके साथ एक और कार्रवाई जो आपने करनी है <clears throat> वो है फी।
पहली इंस्टॉलमेंट चालीस पचास साठ हजार हो सकती है, वो लिखित में आएगा कितना देना है। कई लोग कहते हैं हम दो इंस्टॉलमेंट में लेंगे, वो कहेगा भाई लाख रुपए लेके आ जाओ। हाय तौबा मचने वाली है यहाँ पर भी। कुछ लोग इसलिए भी ज्वाइन नहीं करेंगे, लाख रुपए नहीं है। तो काफी सारी चीजें हैं, इसके लिए 27 अप्रैल की डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन-कौन लोग 27 अप्रैल को जिन्होंने रिकंसिडर दबाया था वो ऑटोमेटिकली राउंड टू में, राउंड टू हम मान लेते हैं कि 30 अप्रैल से राउंड टू स्टार्ट हो जाएगा, तीन दिन चाहिए उनको। उससे पहले क्या होगा, 27 अप्रैल को ये वैकेंसी थी, ये वैकेंसी थी, ये वैकेंसी थी, ये वैकेंसी थी, ये भर गई, भर गई, दो खाली रह गई, ये अभी सीट मैट्रिक्स में चला जाएगा। दूसरी चीज आपको कट ऑफ मार्क्स पता लग जाएंगे कि स्कूल में एससी कैटेगरी में होम स्टेट में इतना मेरिट चला गया है। हमने पिछले वीडियो में बताया कि अगर 218 वाले का सिलेक्शन हो गया, आपको 216 नंबर हैं और आपकी कैटेगरी में दो सीटें बैलेंस हैं, <clears throat> खेल देना है। लेकिन 218 कट ऑफ गया है और आपके बच्चे के एक सौ चौरासी नंबर हैं, भाई साहब, मैडम, दीदी, अंकल, आंटी, जो भी हैं आप, छोटे भाई हैं मेरे, छोटी बहन है, आपको पता है नहीं होगा। अपना आपने कैलकुलेशन करना। और मैंने कहा है एक सवा लाख बच्चे क्लास सिक्स में सेलेक्ट हुए हैं, चालीस पचास हजार पे क्लास नाइन, जो बच्चे हैं क्लास नाइन में सेलेक्ट हुए हैं, ये सारे के सारे जाएंगे नहीं, तो डिससेटिस्फैक्शन लेवल भी बहुत होगा। जिनके बच्चे कम हैं, नंबर लाए हैं, मेरी सलाह रहेगी e-Counselling में आप हिस्सा लेते रहें, लेकिन बच्चे का अगले सेशन में एडमिशन करा दें, बहुत ज़्यादा वो ना रखें। और मैंने कहा है बच्चा खराब कोई भी नहीं है, जो 300 में से 10 नंबर भी लाया वो भी शेर है, जो 300 में से 300 लाया वो भी शेर है। ये दस, <laughs> दस साल की एज में नेशनल लेवल कंपटीशन में हिस्सा लिया, वो चैंपियन है सारे। तो अपने बच्चे को प्लीज़ रेट मत करें, जज मत करें, बहुत शेर है वो। मैं बड़ा खुश हूँ कि जिस भी बच्चे ने एग्जाम में हिस्सा लिया, मेडिकल रिजेक्ट हो गया, आप कुछ कर नहीं सकते, हाय तौबा नहीं बचानी है। आई साइट है, कई कह रहे हैं मेरे बच्चे का माइनस फाइव है चश्मा, आजकल मोबाइल पे ही रहते हैं सारे दिन, हम भी रहते हैं, तो आंखें से ही देखना है मोबाइल ने, तो आंखों पर असर है। कई लोग मेडिकल करके रिजेक्ट होंगे, वो उनका क्या कार्रवाई होगा वो हम पिछले बहुत सारे वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। अब 27 अप्रैल से अगला डेट हम मान के चल रहे हैं, अभी आएगा e-Counselling शेड्यूल कहां पर आएगा, AISSEC जो है, एनकॉग जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है उस पर आ जाएगा, अगले शेड्यूल आ जाएगा। आज तो अभी साइट ही डाउन है, मेरे ख्याल 2-3 दिन में उसका शेड्यूल भी आ जाएगा, राउंड टू कैसे चलेगा। 27 अप्रैल इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपके बच्चे के डॉक्यूमेंट, मेडिकल, फी पे सब कुछ उस दिन कंफर्म हो जाना है। 27 तारीख की शाम को हर स्कूल के प्रिंसिपल साहब बैठेंगे, कॉन्फ्रेंस लेंगे अपने स्टाफ के साथ, बोलेंगे भाई कितने बच्चे एडमिट हो गए, तो उन्होंने बोला होम स्टेट में हमारे स्कूल में 67 वैकेंसीज थी, 67 में से 44 लोग आ गए हैं, 23 वैकेंसीज बैलेंस है, 23 वो एनटीए को वापस भेज देंगे, भाई इस इस कैटेगरी में इतनी वैकेंसीज हमारी होम स्टेट की हैं, इतनी अदर स्टेट की खाली हैं। और ये, ये जो वैकेंसीज आएंगी ये राउंड टू की क्या बन जाएगी, सीट मैट्रिक्स।
बड़ा इंटरेस्टिंग है ये, मतलब मुझे वीडियो बनाते समय इतना मजा आता है क्योंकि बड़ा ही टेक्निकल है, इतना कुछ मैं लिख देता हूँ, आप कहते हो भाई अमरदीप जी से ज्यादा ज्ञानी व्यक्ति तो है नहीं, है कुछ भी नहीं है, लेकिन लॉजिकल है। तो आप जानिए कि 30 तारीख से पहले, 29 तारीख से पहले राउंड टू स्टार्ट नहीं हो सकता, क्योंकि सीट मैट्रिक्स नहीं है, कट ऑफ नहीं है, बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं है। और उसके बाद फिर आपको ऑल इंडिया मेरिट लिस्ट की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको हर स्कूल का, हर कैटेगरी का कट ऑफ राउंड वन का पता लग जाएगा, वो उस पर लिखा होगा। अभी भी कई लोगों ने एसओपी नहीं पढ़ी, अभी भी कई लोगों के डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं है, तो मैं चाहूँगा कि आप ये सब काम करें। हमारा नंबर है ये 27 अप्रैल, 30 अप्रैल के बाद मैंने बताया इनका सेशन जाके जुलाई अगस्त में कभी स्टार्ट होगा। उसके बाद अपने बच्चे को मस्ती करने दें, उसको <laughs> खिलाए पिलाएं, थोड़ा गेंडा बनाएं और फिजिकल फिटनेस पर ध्यान दें। जो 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 बच्चे 240 से ऊपर नंबर ला रहे हैं उनको अभी 5 किलोमीटर दौड़ाना शुरू कर दें, थोड़ा वजन वजन उठाना शुरू कर दें। कई बिल्कुल सिंगल हड्डी हैं, मेरी तरह नहीं है, मैं तो थोड़ा हैवी हूँ, लेकिन उनको वजन करने की ज़रूरत है। Sainik School का रूटीन बड़ा टफ होने वाला है और कई जो मेरी तरह गुलाब जामुन और रसगुल्ला लगते हैं उनको वजन कम करने की ज़रूरत है। वो दौड़ नहीं पाएंगे, कोप अप नहीं कर पाएंगे, बहुत जल्दी वो हताश हो जाने वाले हैं। तो फिजिकल फिटनेस, मेंटल कंडीशनिंग पे ज़रूरत आपको तवज्जो देनी है। कल हमारे ऑफलाइन बैच के लिए एक मैडम आई, फौजी की वाइफ हैं, वो बच्चे को जब छोड़ के गई है स्कूल में, मैडम रो रही हैं। ये पेरेंट्स को अपने को भी गेंडा बनाने की ज़रूरत है कि इतने छोटे बच्चे को अपने Sainik School में डालना है तो आप अपना भी मेंटल टफनेस पे काम करें और उस Sainik School में जिसमें आपका बच्चे का नॉमिनेशन आया है ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त करें, ताकि आप एक्सेप्ट, रिकंसिडर या एग्जिट, तीन ऑप्शन, इसको हम ठीक से एक्सरसाइज कर सकते हैं। अगले 2 मिनट में मैं ए आर ई को एक्सप्लेन कर देता हूँ। ए है एक्सेप्ट, आर है रिकंसिडर एंड ई है एग्जिट। एग्जिट तो मत ही करिए, बच्चे के 110 नंबर में भरते रहो ना, ईश्वर की कृपा हुई कहीं लग गया टांका, बच्चा चला भी जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन एक्सेप्ट करते ही 27 तारीख को आपका कंफर्मेशन हो जाएगा, आपकी e-Counselling 10 तारीख के बाद खत्म है। अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हैं तो आप फिर सेकेंड राउंड थर्ड राउंड में हिस्सा नहीं ले सकते। सेम एग्जिट वालों का है। 10 तारीख को यदि आप एग्जिट पाए जाते हैं, यहाँ पे 10 लिख देते हैं और 27 क्योंकि इन्होंने एक्सेप्ट करा है, इनका फाइनल डिसीजन 27 को होगा। रिकंसिडर वाले ऑटोमेटिकली राउंड 2 में जाएंगे, लेकिन ऑटोमेटिकली में केवल रजिस्ट्रेशन आपका राउंड 2 में गिना जाएगा। राउंड 2 में आपको दोबारा सीट मैट्रिक्स के हिसाब से 10 प्लस 14 चॉइस भरनी पड़ेंगी। अगर आपने एसएस प्लस एनएसएस किया है, अगर केवल एसएस किया है तो 10 अपनी चॉइस आपको दोबारा एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। ये भी ध्यान रखना है आपने। नहीं करेंगे तो जो राउंड 1 में आपकी चॉइस थी, कंप्यूटर सीधा वही लेके आपको राउंड 2 में लॉक कर देगा।
सीट मैट्रिक्स है, कट ऑफ है, आपके बच्चे के नंबर है, तो आपको क्लियर आइडिया हो जाएगा। ऐसे करके टोटल सेवन राउंड चलेंगे। सात राउंड के बाद <clears throat> दोनों बॉक्सर लड़ लड़ के थक जाएंगे। उसके बाद सरकार कहेगी भाई साहब लास्ट राउंड जो आठवां है, एक कोई भी Sainik School या न्यू Sainik School आप डाल दें, अगर उसमें सीट खाली होगी बुलाएंगे। आठवें राउंड के बाद हम e-Counselling नहीं करेंगे। ये कार्रवाई अगस्त तक चलने वाली है। तो Sainik School का सेशन शुरू हो जाएगा और तब भी काउंसलिंग का प्रोसेस चलता रहेगा। बड़ा लंबा है ये गेम। अब जिनका आरएमएस में हो गया है और Sainik School में हो गया है, तीन चार Sainik School हैं जिनके नाम मैं नहीं बताऊंगा, उसमें होता है तो आप आरएमएस छोड़ दें और बच्चे को वहां भेज दें, अदरवाइज आरएमएस सारे के सारे <clears throat> टॉप टेन Sainik School में गिने जा सकते हैं, तगड़े हैं वो। और आरएमएस में सबसे फायदा क्या, अगर आप फौजी हैं तो फिर Sainik School के पीछे पड़ो ही मत। जेसीओ से नीचे जो है अदर अदर रैंक है तो बारह हजार रुपये में कौन पढ़ा रहा है, कौन सा स्कूल देश में पब्लिक स्कूल रहने खाने के साथ कोई भी नहीं है, सिविलियन भी है। टोटल खर्चा आपका इक्यावन हजार रुपये है साल का। इक्यावन हजार रुपये मेरी बेटी पढ़ रही है ग्यारहवीं, दो महीने की फीस आती है। तो ये सब सुविधाएं हैं। तो फौजी व्यक्ति आंख बंद करके Sainik School के पीछे मत दौड़ें, सीधा सीधा आप आरएमएस में चल जाएं, वहां पर आपके लिए सुविधाएं बहुत हैं। सिविलियन जो व्यक्ति है उनके लिए भी अगर आपके आर्थिक संसाधनों की कमी है तो RMS is a better choice than Sainik School, because Sainik School का नहीं नहीं करके भी डेढ़ पौने दो लाख रुपए साल का आपका खर्च होगा। ये एक बड़ा डिसीजन है between RMS and Sainik School. ये आपको चॉइस एक्सरसाइज करनी है। आप कईयों का UP Sainik School और Sainik School में हो गए, UP Sainik School की फीस बहुत कम है, चौवालीस पैंतालीस हजार रुपये साल है, बहुत ज्यादा नहीं है। तो अगर UP Sainik School और Sainik School में चुनना पड़े, एक तो UP Sainik School पुराने हैं, ये गोरखपुर वाला अभी बना है, लेकिन जो लखनऊ वाला है वो तो बहुत ही पुराना है, उसकी रेपुटेशन है। तो बाकी जो यूपी के Sainik School हैं तीन, वो अभी नए नए, उनको रेपुटेशन बनाने में समय लगेगा। मैं कोई अच्छा या खराब नहीं बोलूंगा, लेकिन वो नए हैं अभी। तो ये चीज़ें आपने सारी चीज़ों को कंसिडर करना है अपना डिसीजन लेने से पहले। एक बात मैं आपसे क्षमा मांगना चाहूंगा कि आप ये डिसीजन का बोझ हम पर ना डालें। हम तो इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, हम आपकी मदद कर सकते हैं इन्फॉर्म डिसीजन में। अभी मैं बोल दूंगा यार ये कर दो, कल आपके बच्चे का वहां पैर टूट गया फुटबॉल खेलते समय, बोला अमरदीप साहब आपके चक्कर में मेरा बेटा टांग तुड़ा के आ गया, सॉरी। ये डिस्क्लेमर के साथ है वीडियो, ये केवल सजेशन है, केवल रिकमेंडेशन है। कृपया अपने जो सूझबूझ का प्रयोग करें। आपकी जो सिक्स सेंस कहती है, आपकी जो इंट्यूशन कहती है, आपके अंदर से जो भावना है उसको भी सुने। That is all in this video. अब ये चलता रहेगा, छः तारीख को रिजल्ट आएगा, हड़कंप मच जाएगा, मेरे बच्चे का हो गया नहीं हुआ, क्या करूं क्या नहीं करूं। हम यहाँ पर मौजूद हैं। मेरे से संपर्क करने का तरीका, आप व्हाट्सएप नामक टूल का इस्तेमाल करें, seven four one seven six five double six double three, व्हाट्सएप ओनली। पहले मैं 48 आवर्स बोलता था, अब गुरुजी मुझे 96 आवर्स का समय लगता है, चार दिन। अभी मैं नीचे जाऊंगा अपने ऑफिस में, कम से कम 1400 संदेश हैं जिनका जवाब देना है। तो आप देखिए कि एक ह्यूमन की कैपेबिलिटी कितनी है। मैं अपनी एज के हिसाब से, <laughs> अपनी एनर्जी के हिसाब से बेस्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मैं सभी की समस्याओं का मैं निवारण नहीं कर पा रहा दिए हुए समय पे। आप उसके लिए भी हमारे साथ थोड़ा एडजस्ट करें। कई लोग बहुत जल्दी बुरा मान जाते हैं, आप थोड़ा अपना बीपी मत हाई करें, हम हैं आपके साथ में। मेरे से बात करने से पहले कई लोग लिखते हैं टॉक टू कर्नल लेडी, बिल्कुल पक्का मैं करता हूँ, दिन में 10-12 कॉल भी करता हूँ। लेकिन अगर आप अपनी समस्या लिख देंगे, अगर मैं मैसेज द्वारा उसको आपको हेल्प कर पाऊँ तो मुझे बड़ी खुशी होगी। केवल हाय या केवल टॉक टू कर्नल लेडी लिखेंगे, मुझे समझ आप किस संदर्भ में बात करना चाहते हैं। और फिर गप्पे मारने की आदत मुझे आपसे भी ज़्यादा है। एक बार ही कॉल किया, जिस जिसको कॉल आया है उन्हें पता है 20-22 मिनट चलता है कॉल। तो फिर आप भी हमारी सुनिए, फौजियों को कहानी सुनाने की आदत, हम भी आपको ढेर सारी कहानी सुनाएंगे। But aim is not that, aim is that you are able to make an informed decision. अब प्रमोशनल कर देते हैं, आज से हमारा क्लास सिक्स और क्लास नाइन का बैच शुरू है। अभी आने वाली पंद्रह अप्रैल से आर एम सी का क्रैश कोर्स शुरू है। ऑफलाइन बच्चों ने एडमिशन ले लिया है, लेकिन अगले मंडे से पूरी रेगुलर उनकी Sainik school, R M C and Military School की क्लासेस शुरू हो जाएंगी। तो आपके पास पैसे हैं जी खर्च करने के लिए, पक्का देहरादून आए, तिहाड़ जेल। अभी मैं अगला वीडियो जो भी डालूंगा वो तिहाड़ जेल से ही बनाऊंगा। तिहाड़ उसको ऐसे बुरा मत मानिए, तिहाड़ जेल के जेलर साहब कहेंगे आप हमारे नाम का गलत प्रयोग कर रहे हैं। एक बहुत ही अच्छा सिक्योर एनवायरनमेंट है, बहुत अच्छा लोकेशन पे रेजिडेंशियल स्कूल है, जिनकी फीस ज़्यादा है। सर्टेनली देहरादून में कुछ भी चीज़ सस्ती नहीं है, लेकिन फिर वो वैल्यू फॉर मनी बोलते हैं। <clears throat> आप एक साल के लिए अपने बच्चे पर कुछ इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो पक्का करें, इंसिस्ट नहीं करेंगे। जहाँ पर पहली बार आप मेरे से मिलने आते हैं, मैं बोलता हूँ भाई ऑनलाइन पढ़ा लो इनको, ऐप पे एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ वाला कोर्स है वो खरीद के पढ़ा दो। पढ़े लिखे पेरेंट्स हैं, आधे पेरेंट्स आते हैं एम कॉम बी एड है, एम ए बी एड हैं, कोई कंप्यूटर के बड़े इंजीनियर हैं, कुछ पेरेंट्स पी एच डी भी हैं। मैं तो एन डी ए से ग्रेजुएट हूँ, मेरा स्टेटस बारहवीं पास का है, तो मैं ऐसा कुछ जादू की छड़ी नहीं है हमारे पास। लेकिन हम एक मिशन पे हैं, हम मिशन में सर्टेनली पर्सनैलिटी पे फ़र्क पड़ता है। जो बिल्कुल चुप है आपका तोता, उसको हम बिल्कुल <laughs> बोलने वाला मिट्ठू तोता बना देंगे, ये गारंटी है। Sainik School में निकलेगा नहीं निकलेगा उसकी काबिलियत पर डिपेंड करता है। हमारी तरफ से मैं हर एक को बोलता हूँ, सौ अगर मैं बोलूँगा तो मैं एक सौ दस काम करता हूँ, ये है guarantee and this is proven. लेकिन इसके बनिस्बत आप देखें, ऑनलाइन दिन में दो घंटे पढ़ के एक लड़की दो सौ चौरासी नंबर लाई है आउट ऑफ थ्री हंड्रेड।
ये है मेरा केस। ऑनलाइन बैचेस तो छः सात चल रहे हैं, बहुत सारे ऑप्शन हैं, तीन बजे से शुरू होते हैं, नौ बजे तक चलते रहता है, आप कोई भी दो घंटे का पिक कर लें। सुबह नहीं हम करते हैं, कई गुजरात में है, महाराष्ट्र में, कई कहते हैं हमारा बच्चा शाम के स्कूल में जाता है, तो उन्हें मैं कहूँगा आप वीडियो कोर्स लें, अपने आप करें, बच्चे को अपने टाइम पे करें। बहुत ज़्यादा कोचिंग के उस पर बच्चे को मत डालें। मैं चाहता हूँ पेरेंट्स पढ़े लिखें। एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ है हमारे छः महीने के कोर्स की कीमत, जो वीडियो कोर्स है, उसमें वीडियो हैं, क्लास रिकॉर्डिंग्स हैं, टेस्ट पेपर हैं, वर्कशीट्स हैं, सब कुछ है। अगर पेरेंट्स में थोड़ा सा फोकस है, इससे ज़्यादा पैसे नहीं खर्च करने हैं अपने Sainik School की कोचिंग में। मैं अपने बिजनेस का नुकसान भी करता रहता हूँ हर वीडियो में, ये भी दम है। हमें इस प्रकार के पैसे नहीं चाहिए, मिसगाइड करके तो बिल्कुल ही नहीं चाहिए। हमारी टीम है पचास लोगों की, पक्का उनकी आजीविका चलती है। जो पे कर सकते हैं पक्का ऑनलाइन कोर्स लें, जो पे कर सकते हैं पक्का ऑफलाइन आए, लेकिन जो पे नहीं कर सकते ये बहुत सस्ता ऑप्शन है। और यूट्यूब पे आज से जो लाइव क्लासेस शुरू होंगे रुकेंगे नहीं। केवल चैनल को सब्सक्राइब करें। आप भी पुण्य कमाना चाहते हैं इस चैनल को शेयर कर दें। इस प्रकार के <laughs> ज्ञान वाले वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। Aim is to just help you in making an informed decision. That is all. Thank you, bye bye and जय हिंद।